अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे मेरे प्यारे भाइयों, खैरियत से हैं? वेलकम है न्यू वीडियो में गल्फ़ की नॉलेज के। तो अभी इस वीडियो में बात करेंगे आपको, जैसा कि हमारे बहुत सारे भाई सवाल करते हैं, जावेद भाई एक हज़ार सैलरी में, पंद्रह सौ सैलरी में हम कितना खर्च कर लेंगे और कितना बचा लेंगे। खासकर नए लोगों के ये वीडियो है, जो हमारे भाई पुराने हैं वीडियो स्किप कर सकते हैं या ये वीडियो को शेयर कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, जहाँ पर आपको शेयर करना है शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं। मुझे मेल्स बहुत सारे आए, ओथेम मॉल है जावेद भाई, और बहुत सारे ऐसे मॉल्स वगैरह है जिसमें हज़ार से बारह सौ रियाल की सैलरी दे रहे हैं। तो मैं एग्ज़ाम्पल हज़ार रियाल अगर आपको वो मिल रहा है ओथेम मॉल में, उसी में आपका खाना भी है, बाकी आपका रहना, इकामा, ये सब पहले से फ्री रहता है। इससे आपको कोई लेना देना नहीं है। आपको लेना देना है कि आपकी सैलरी कितनी है, उसमें से आप बचा कितना लोगे। तो आप लोगों के माइंड में आ रहा होगा कि यार हज़ार रियाल सैलरी है तो कितना खा लेंगे, दो सौ खा लेंगे, उससे ज़्यादा तो नहीं खा पाएंगे, है ना। लेकिन आपको समझाता हूँ सही से। देखिए वीडियो जब तक आप पूरा नहीं देखेंगे तब तक आपको पूरा समझ में नहीं आएगा, इसीलिए ध्यान से और मेरी बात ध्यान से सुनिए। जो एक्सपीरियंस है अपना सात साल का, उस सात साल का एक्सपीरियंस मैं खुद से भी खाना बनाया हूँ और दोस्तों के साथ भी खाया हूँ। तो ये मैं आपको पहले बता देता हूँ कि हज़ार रियाल की सैलरी में आप पहले ये सोच लो कि खाने में कितना खर्च होता है। अगर आप अकेले खाना बनाएंगे, अकेले मतलब आपका सारा बर्तन, गैस, सब्जी, चावल, ए टू जेड आपका अकेले का होगा, तो महीने का कम से कम तो ढाई सौ रियाल मानिए। मैं अकेले में साढ़े तीन सौ रियाल खाता था, नाश्ता, दोपहर का, रात का, प्लस कुछ एक्स्ट्रा मन कर गया खाने का, कभी होटल से ही ले आए, कभी मन नहीं करता खाने का, तो सब कुछ जोड़ना पड़ेगा उसमें। ज़रूरी नहीं है कि तीस दिन आप खाना बनाओगे ही बनाओगे। हाँ, कभी कभी मैडम भी दे देती है अपनी तरफ से, कफील भी दे देता है अपनी तरफ से जब हम खाना लाते हैं, तो ये भी आगे पीछे होता है। तो ढाई सौ रियाल तो आप खाने का पकड़ो ही पकड़ो। वैसे आपको बता दूं कि इस दो हज़ार इक्कीस में बहुत सारी चीज़ें महंगी हो गई है, ठीक है। चावल महंगा हो गया, सब्जी महंगा हो गया, अंडा महंगा हो गया, राशन में आपको मसाला, हर एक चीज़ महंगा हो गया है। पहले के सामान में और अभी के सामान में बहुत फ़र्क है। जो चावल पहले चालीस से पैंतालीस रियाल का आता था, वो चावल अभी बासठ से सत्तर रियाल का आता है, समझ गए। तो बहुत सारा, क्योंकि पंद्रह परसेंट टैक्स जुड़ जाता है यहाँ पे, और सामान तो ऐसे ही महंगा है। अभी मैं कम से कम ढाई सौ रियाल आप पकड़ के रखो। अगर आप अपने दोस्तों के साथ खाना खाते हो तो दो सौ रियाल, दो सौ रियाल तो यार परफेक्ट है, दो सौ से कम भी आ सकता है, लेकिन दो सौ रियाल मानो दोस्त के साथ अगर आप खान, खाना खाते हो। वैसे दोस्त के साथ खाना खाने में हमेशा झगड़ा ही होता है, यार मुझे आज का चावल चाहिए, कल का चावल नहीं चाहिए, ताज़ा ताज़ा खाना चाहिए, तो ऐसे होता रहता है। तो ये मान लो। अब अब आते हैं इंटरनेट पे। तो इंटरनेट एक ऐसी चीज़ है जो आप बिना इंटरनेट के आप गल्फ़ में काम ही नहीं कर सकते जी।
ड्यूटी पे हो, मैडम के साथ कहीं गए, गाड़ी में बैठे हो तो क्या चलाओगे, गाना सुनोगे? कितना देर गाना सुनोगे? नहीं सुन सकते, क्योंकि एसी चलाकर गाड़ी में बैठना पड़ेगा। थोड़ी देर के लिए अगर आप कहीं पर बैठते हो तो मोबाइल चाहिए ही चाहिए। घर पे फ़ोन करोगे, वीडियो कॉल करोगे, व्हाट्सएप पे मैसेज करोगे, कुछ ना कुछ तो करोगे ना, क्योंकि बिना इंटरनेट के आप दो थोड़ा सा क्या पाँच मिनट आप नहीं रह सकते। जी इंडिया मत समझ लीजिए, इंडिया में बिना नेट के रह लेते हैं, सऊदी में रह लेंगे नहीं। और आपको ये भी जानकर की खुशी होगी, जिन भाइयों को ए बी सी डी भी नहीं मालूम है वो भी इंटरनेट चलाते हैं और इंटरनेट में हर एक चीज़ चलाते हैं, क्योंकि आपको डॉलर से फ़ोन करना होगा, ईमो से फ़ोन करना होगा, हर एक चीज़। तो नेट तो चाहिए ही चाहिए। अगर आप एक महीने का इंटरनेट लेते हैं दस जी बी, दस जी बी काफ़ी नहीं होता है, नहीं होता काफ़ी भाई, नहीं होता। दस जी बी वही लोग यूज़ कर सकते हैं। दस जी बी भी आपको एक सौ बीस, तीस, चालीस, डेढ़ सौ रियाल का आएगा। हर एक कंपनी का अलग अलग है, जैन, मोबाइली, एस टी सी। तो दस जी बी उन्हीं लोगों के लिए ठीक है जो सुबह में ड्यूटी पे गए, दिन भर ड्यूटी किए और शाम के टाइम में ड्यूटी से दुकान, ड्यूटी से अपने रूम पर आ गए, तो शाम के टाइम में थोड़ी बात किए, खाना बनाए, सो गए। दस जी बी उन्हीं उन्हीं लोगों के लिए काफ़ी है। लेकिन जो ड्राइवर का जॉब करते हैं या कोई या कोई अपना अलग से काम करते हैं या पेंटिंग का, प्लम्बर का, कोई भी जो बाहर में काम करते हैं, जो थोड़ा सा मौका मिला इंटरनेट चाहिए, क्योंकि थोड़ा बहुत इंटरटेनमेंट भी होना बहुत ज़रूरी है। तो डेढ़ सौ रियाल इंटरनेट का पकड़ के रखो, ठीक है, क्योंकि मैं तो अनलिमिटेड चलाता था, अनलिमिटेड में मैं साढ़े तीन सौ रियाल खर्च करता था। दो सौ रियाल का भी आता है, हमारे शाहिर भाई भी अच्छा खासा इंटरनेट खर्च करते हैं, महीने का ढाई सौ रियाल इंटरनेट में वो खर्च कर देते हैं। तो ढाई सौ रियाल इंडिया कितना हुआ, पाँच हज़ार हुआ। तो डेढ़ सौ रियाल इंटरनेट का और ढाई सौ रियाल खाने का कितना पैसा हुआ, चार सौ रियाल हुआ ना। तो एक हज़ार रियाल में से चार सौ रियाल हटा दिए तो कितना बचा, छः सौ रियाल। छः सौ को बीस से गुना करो तो कितना हुआ, बारह हज़ार रुपया। बारह हज़ार रुपये में आप नौकरी करोगे कहीं पे, खाना पीना खा के करोगे नौकरी, बारह हज़ार रुपये में आपको सऊदी जा रहे हो, मतलब इंडिया से सात समंदर पार जाएंगे बारह हज़ार कमाने के लिए, नहीं जाएंगे। हाँ, अगर आपका पंद्रह सौ सैलरी है तब आपका ठीक है। देखो चार सौ तो आपको मान के रखना पड़ेगा, कम से कम चार सौ मान के रखना पड़ेगा। ये सिर्फ सऊदी के लिए नहीं है, दुबई, कतर, ओमान, बहरीन, कभी कभी कंपनी लोग खाना भी अपनी तरफ से दे देते हैं, कभी कभी साबुन भी अपनी तरफ से दे देते हैं। लेकिन ये एक जोड़ के रखिए, अगर कंपनी हर एक चीज़, कंपनी वाला अगर हर एक चीज़ कर देता है तो ठीक है, लेकिन खाने में भाई बहुत पैसा खर्चा होता है, बहुत, जितना आप सोच रहे हो ना उससे डबल खर्चा होता है। तो मैंने अभी आपको समझा दिया, अगर आपकी पंद्रह सौ सैलरी है तो भी आप ग्यारह सौ बचा लोगे, तो ग्यारह सौ बचने का मतलब है कि भाई बाईस हज़ार बच गया इंडिया का, ठीक है, बाईस हज़ार से ज़्यादा बचा लोगे आप। और सोचोगे कि भाई हम ओवर टाइम कर लेंगे कंपनी में, <clears throat> ओवर टाइम तो कभी जोड़ के मत रखो। आप किसी भी जगह जाते हो, कहीं पर भी आप जाते हो, आपकी सैलरी कितनी भी कम हो या ज़्यादा हो, ओवर टाइम का ख्याल दिमाग में रखिए ही मत। जब आप वहाँ जाइए, ओवर टाइम लगे तो जोड़िए, मिल जाए ओवर टाइम का पैसा तो जोड़िए, क्योंकि ओवर टाइम का पैसा जोड़ के इंडिया से ही आप जाओगे तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। कितने लोग क्या सोचते हैं कि आठ सौ रियाल सैलरी है, दो सौ रियाल हम ओवर टाइम से कमा लेंगे, वहाँ जाने के बाद ओवर टाइम होता ही नहीं है तो क्या कर लेंगे, तो एक एक तरह से फंस गए। जाने के तो आप यहाँ से चले जाओगे सऊदी, लेकिन जब सऊदी में रहने के बाद जब घर से डिमांड आएगा पैसे का, क्यों तुम्हारी सैलरी तो इतनी थी, इतना पैसा खा जाते हो, तब फिर आपका दिमाग घूमेगा सर का, यार मैं हज़ार रियाल में कहाँ से यहाँ आ गया, दिमाग ख़राब हो रहा है, मेरा पैसा ही नहीं बच पा रहा तो क्या करूँ।
ऐसे दिमाग में आपको क्या आएगा कि यार मैं जल्दी जल्दी घर चला जाऊँ, ठीक है। दिमाग आपका काम नहीं करेगा, परेशान रहोगे चौबीस घंटे, ना ठीक से काम कर पाओगे, ना ठीक से खाना खा पाओगे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी आपको, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो शेयर कर देना, फेसबुक पे देख रहे हो, इंस्टाग्राम, कहीं पे जहाँ पे आपको शेयर करना शेयर कर दो दोस्तों को। तो हमें याद रखना, अपना ख्याल रखना। पीछे कुछ ऐसे ही आज मैं छत पे आ गया और वीडियो बना दिया, यहाँ पे थोड़ा अच्छा लग रहा था। तो अल्लाह हाफिज़।